तो आपके सारे दर्शकों को बहुत बहुत शुप कामनाएं हो ली की और ये मेरा सभाग्या है देखे ये मेरी जन्म भूमी है और मेरी जन्म भूमी ने मुझे वापस बुलाया है मेरे अपनों ने मेरे लोगों ने मुझे वापस बुलाया है और मैं उनकी अगर मुझे चु अब एकदम भाव भिवोर हूँ, आप समझ सकते हैं कि मेरे लिए और मेरे परिवार के लिए कितना भावनात्मक ये दिन है, हमारे जो राष्ट्र प्रेजिडेंट है, जेपी नड़ा जी, जो कि हमारे हिमाचल से ही है, उनका मैं दिल से आभार व्यक्त करती हूँ, अभारी हूँ, और हमारे यशश्वी परदान मंत्री जो है, उनकी कृपा है हम पर, जो आज हमें ये इतनी बड़ी responsibility जो मिली है, तो हम सब का धन्यवाद करते हैं, देखिए challenges तो हमेशा से ही आए हैं, मैं बहुत छोटी उमर में जो है, वो घर छोड़ कर वेफसाय के कर सकूँ, तो आप लोगों का सहयोग मिलेगा, अगर आप लोगों का इस तरह का रहेगा, कि हां कंगना हमारी सेवा में आए, तो definitely मैं आपकी सेवा में तत पर रहूँगी, वो मेरा मार्ग दर्शन करने के लिए बहुत जादा जैसे दिलिप जी होगी, इस तरह के बहुत स हमारी पार्टी में जिस तरह का जो कल्चर है, आपको पता है कि RSS का हो चाहे या तो हमारी जो भारती जनता पार्टी का जो कल्चर है, वो बहुत ही सब लोग एक दूसरे को सहयोग करने में विश्वास रखते हैं, तो उसी सहयोग के चलते हुए मैं भी इनके पीछे- पूरी पूरी कॉंसरे में बहुत जादा एक भाग आते हैं तो हम लोग सब जगा कैंपेंज करेंगे, हर लोगों तक छोटे-छोटे गाउं तक छोटे-छोटे कसवों तक पहुँचेंगे और लोगों को इसके पति जागरुत करेंगे कि किस तरह से एक नई आवाज, एक नया उत्सा और नये साहस के साथ जो है, हम भारत्य जन्ता पार्टी के जो उनका एक अजेंडा है, जो उनका एक गोल है, वो हम जन्साधारन तक एक एक अपने भाई, बेहन, माताओं तक लेके जाएंगे. अब हम भी कारे करता हैं, जिस तरह से जहां जहां हमें आदेश होगा, वहां वहां जाके, अब हमारा अपना कोई अस्तित्तो नहीं है, जो हम है वो पार्टी के ही साथ है, और पार्टी की विजए में हमारी विजए है, हमारे यशश्वी परधान मंतरी की विजए में ही हम अब हम यह नहीं समझते हैं कि हमारा अपना अस्तित्व है कि हम कंगना है या हम कोई एक स्टार है कि हमारा यहां जाने से क्या अच्छा होगा या कितना परिश्रफ यह हमने इस तरह की विचारधारों को अपतियाग दिया है अब हम एक मामुली से कारे करता है पार्टी में ज जाकि वो सिर्फ भारत के बलकि वो विश्व के सबसे लोग प्रियनेता हैं तो हम उनके पीचे पीचे चलेंगे उनके जो अजेंडा होंगे हम, हम उनकी सेना बनकर हम एक साधारन मानविया तक पहुंचाएंगे इस प्रदेश में और वो इतने लोग प्रिये हैं हम नहीं मानते कि हम अपने नाम से या अपने काम से जीतेंगे हमें ये हमारे ये मानना है कि हम हमारे प्रधान मंत्री जी के अच्छे कर्मों से उनके परिश्रम से उनके नाम से उनके बल से हम जीतेंगे हमारे घर में बहुत ही एक भावुक मोहल बना हुआ है और इतना शुप दिन जो होली का दिन है उस दिन मुझे इस पार्टी से जुड़ने का मौका मिला इतने सारे लोगों को से प्रेणना मिलेगी कुछ सीखने को मिलेगा फिर से अब एक छोटी उमर में मैंने काम शुरू किया था हाई प्रोफाइल करियर रहा अब इस इस उमर में आके मैं फिर से स्क्रैट से शुरू करूंगी मेरे सब भाई बहनों का मुझे मेरी फैमिली का स सहयोग मिलेगा बहुत छोटी उमर में मैं एक कही लिजिए कि एक स्कूल से ही चली गई थी बाहर पढ़ने के लिए उसके बाद कभी वापस नहीं आई कुछ हफता दस दिन के लिए आ गई तो आ गई तो अब माबाप का प्यार फिर से मिलेगा अपने लोगों का प्यार अप अपने लोगों की खान पान सारा जो रहता है तो उससे उससे अच्छा और उससे सौबागेशाली मेरे लिए क्या हो सकते लिए देखे काम तो आपको बता है कि समस्त भारत में ही करने के लिए बहुत है अभी हम लोगों ने हमारे प्रदान मंत्री जी ने उनियस सो डो हजा 47 तक का plan बनाया हुआ है तो हर जग़ जगा काम करने का बहुत है उसे तरह से मंडी में अब इन्होंने क्या किया है उसका हम पूरा चिथा लेंगे कितनी चीजें जो है वो पेंडिंग हैं कितनी चीजें जो हैं आगे हम लोग launch करेंगे वो सब में हमारी जो एक शिश नेत्रित्व है उनसे पूछ कर उनसे बात करके हम पूरा अपना जो अजेंडा है वो आप सब के पास जल्दी रखेंगे प्राप सब करतश है, वो आपना जो, सन्से बांठा है